दोस्तों, courses and career के एक नय अपिसोड में आपका फिर से एक बार स्वागत है आज मैं फिर से आप लोग के लिए 3 best courses जूड लाया हूँ ये 3 courses free हैं, इनके साथ certificates में मिलेंगे Hindi और English दोनों language में है इन courses को आप मातर 5 दिनों में complete कर सकते हो और अपने career को एक नई उडान दे सकते हो पार्ट टाइम earning भी कर सकते हो इस lockdown में अपने सकीमती समय को useful बनाने के लिए सबसे best option है नई नई skill को सीखते रहना आपको हर जगा ये सुनने को मिल जाएगा कि इंडिया में job की बहुत कमी है ये बात सच है हम सब मानते हैं लेकिन इसके पीछे four main reasons है चार ऐसे problem जिसकी वज़े से आज इंडिया में इतनी job की कमी है जो ज़्यातर लोग नहीं समझते है number one कि maximum लोग वो कर रहे हैं जिसके demand बहुत कम है number two second most important reason यह है दोस्तो lack of required skill अच्छी level की skill की कमी क्योंकि maximum लोग courses करते हैं महंगे महंगे college में पढ़ते हैं और उन्हें मिलता क्या है सिर्फ degree and certificates मेरा friend चार साल में IT ब्राज से बीटर किया लेकिन चार साल में वो एक wordpress से अच्छी website वराना भी नहीं सीख पाया engineering complete करने के बाद Java YouTube से सीखा WordPress YouTube से सीखा तो ऐसे चार साल पढ़ने का क्या फायदा जबकि wordpress जावा जैसे skill 10 से 20 दिन में कोई भी fee of cost सीख सकता है जैदातर लोगों में सीखने के इच्छा भी कम होती है लोग तब ही सीखते हैं जब पैसे की जरुद पढ़ती है जब skilly नहीं रहेगी तो company job क्यों देगी Economy and global slowdown Economy की problem पिछले कई सालों से तो चली रही थी उसी में अब कोरोना वाइरस हो आ गया जो पूरी दुनिया को एक recession में ले गया इंडिया एक इकोनोमी की हालत पहले से और खराब हो गई है इंडिया टूडे के अनुसार unemployment 10% से बढ़कर 23% को पार कर दिया है और fourth region है आज के industry और universities के coordination की कमी अभी तो education policy change कर दिया गया है हो सकता ये कुछ सालों में सुधर जाए लेकिन दोस्तो अभी तक जातर college और universities के syllabus आउट डेटेटर हो चुके हैं जो आज के job market से बिलकुल match नहीं करते हैं टेकनलोजी advancement की वज़से हर साल job market rapidly change हो रहा है लेकिन universities में आज भी वही पढ़ाय जा रहा हैं जो 10 साल पहले पढ़ाय जाते थे और इसका result क्या निकलता है लड़के चार साल में वही outdated knowledge भरकर बाहर निकलते हैं और company उने hiring नहीं करती है इसका example आपको कई college में देखने को मिल जाएगा mechanical, chemical branch से QA engineers को आप IT field में job करते हुए देखेंगे लेकिन दोस्तों अगर आप ऐसे मुश्किल समय में बाहर निकलना चाते हैं तो आपके लिए ये बहुत ज़रूरी है कि आपके पास कोई भी एक useful in demanding skill हो जिसके demand अभी हो और future में भी हो जो आपको काफी अच्छे पैसे कमा के दे तो इस problem को समझते हुए मैं आप लोग के लिए free of cost 3 most useful courses पताने जा रहा हूँ सो without any further delay, let's get started दोस्तर इस लिस्ट में number one पे है game development without coding ये course का माल का है, इस course को करने के बाद आप हर तरह के 2D game बनाना स्थिक सकते हो बिना किसी coding के और वो भी free of cost अगर आप एक 2D game बनाते हो और उसे google play store पे upload कर देते हो और उस game पे 30,000, 40,000 डाउनलोड आ गए तो आप हर महीने के 20,000, 25,000 रुपे अराम से कमा सकते हो बस आपको एक बार game बनाना है और उसे google play store पे publish कर देना है फिर आपको lifetime तक जब तक active users यूज़ करते रहेंगे आपके game को तब तक google ads से आपके पैसे आते रहेंगे आप लोग में से बहुत लोग ये सोच रहेंगे game बनाने के लिए degree diploma, high level programming, coding की जरुवत पड़ेगी लेकिन दोस्तो आज के स्मॉडरन, information and technology की दुनिया में आपके हर एक problem का solution है जैसे आप बिना coding कीए, wordpress से हर तरह की, literally हर तरह की website बना सकते हो वैसे ही आप बिना coding कीए, एक software की help से हर तरह के 2D game बनाना स्थिक सकते हो जिस course को मैं बताने जा रहा हूँ, वो complete 9 गंडे का course है हिंदी में है, free of cost है तो चलिए मैं आपको इस course से introduce कराता हूँ दोस्तों ये course आपको Udemy पे मिल जाएगा इसके लिए आप Udemy पे जाईए और search करिए game development जैसे आप ये keyword search box में search करेंगे तो आपके सामने बहुत सारे courses आ जाएंगे फिर आपको filter में आना है और यहाँ पे price में free कर दीजिए language में हिंदी कर दीजिए फिर आप filter अपलाई कर दीजिए तो दोस्तों ये course आपके सामने आ जाएगा आप देख सकते हैं ये है वो course game development with construct 2-3 ये complete 9 गंडे का course है 10,000 से ज़दा बच्चों ने इस course में इंडॉल किया है और काफी अच्छी rating दी है literally इस course को करने के बाद आप हर तरह के 2-D game बना पाएंगे काफी अच्छे 2-D game और उसे play store पे publish करके काफी अच्छे पैसे कमा सकते हो दोस्तों यहाँ पे आपको certificates नहीं मिलेगा क्योंकि Udemy के कोई भी free course करते हैं तो उसमे certificates नहीं मिलते हैं certificates लेने के लिए उस course को purchase करना होता है सा bonus है जो लोग भी stock market, trading, nifty, sensex, sharebazar को अच्छे से सीखना चाते हैं उन लोग के लिए 5000 रुपे का course free है बस आपको link पे click करके course पे जाना है और apply offer में abject fact का promo code यूज कर देना है सिर्फ abject fact लिख देना है फिर ये 5000 रुपे का course बिलकुल free हो जाएगा ये course हिंदी में है और आपको certificate में मिलेगा तो जो लोग भी sharebazar को सीखना चाते हैं उनके लिए best course है second number पे है python programming in Hindi by IIT Bombay दोस्तो coding programming हर जगा चाया हुआ है अब तो हमारे new education policy के नुसार coding class 6 से बच्चों को सिखाया जाएगा आजकल हर field में coding आ चुकी है softwares सारे industry को disrupt कर रहे है चाहें वो banking हो, education हो, agriculture हो, manufacturing हो हर जगा maximum काम softwares नियनतित कर रहे है जो लोग बिलकुल नहीं है coding programming के बारे में कुछ नहीं जानते हैं बिलकुल beginner level से start करना चाते हैं उनके लिए python best programming language है python बहुत easy है दोस्तो simple है high level और powerful programming language है ये free है open source है और आज कल हर जगह इसका use किया जा रहा है चाहें वो AI हो, machine learning हो robotics हो, data science हो, IoT हो हर जगह आप python सीख कर कई field में जा सकते हैं आप app developer बन सकते हैं game developer बन सकते हैं web developer बन सकते हैं और दोस्तो आप data science भी सीख कर data scientist बन सकते हैं एक python का course आपको कई सारे option देता है कई field में जाने का एक opportunity देता है दोस्तो आपने NDTV का news तो पढ़ाई होगा कि एक 12 साल का लड़का data scientist है और वो job करता है एक company के लिए दोस्तो coding programming बहुत important skill है इसे कोई भी कहीं सभी free of course स्थिख सकता है even class 6 का बच्चा भी सिख सकता है और अच्छे से अच्छे software बना सकता है और ये skill आपको कभी बेरोजगार नहीं होने देगी तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आप python से start कर सकते हो और python कहा कहा पे आप सिख सकते हो IIT Bombay का ये course कैसे join करना है तो इसके लिए अपने ब्राउजर में जाएए और टाइप करिए swam.gov.in और इस website पे आजाएए swam कवर्मेंट के द्वारा लॉंच किया गया free e-learning portal है यहाँ पे आपको 500 से भी ज़्यादा free open courses मिल जाएंगे कई सारे domain पे इनके 7 qualinators हैं जिनमें आपको NPTEL देखने को मिल जाएगा NCERT, IGNU, AICTE ये लोग समय समय पे नएने courses अपडेट करते रहते हैं सभी complete courses होते हैं तो हमें चाहिए हिंदी में Python तो दोस्तों यहाँ पे सर्च करेंगे हिंदी किवल आपको हिंदी सर्च करना है और जैसे आप किवल हिंदी सर्च करेंगे तो इस समय स्वैम पे जितने भी हिंदी वाले courses हैं वो आज आएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे C, C++, in Hindi, Java, Linux, Operating System और यहाँ पे है अपना course Python 3.4.3 हिंदी में Indian Institute of Technology, Bombay तो इस course में इंडरॉल करने के लिए इस पे क्लिक करेंगे Python 3.4.3 हिंदी बाइ प्रोफेसर कनन प्रोफेसर कनन ने इस course को बनाया है यह एक IIT Bombay के प्रोफेसर है इस course में साब-साब लिखा है 39 audio, video, scope, tutorial सामिल हैं जिसके इप्योग से आप Python programming language को असानी से सीख सकते हैं यहाँ पे सारा course के बारे में details लिखा गया है नीचे आपको एक प्रोफेसर मिल जाएगा दोस्तों आप दिख सकते हैं Click here for browsers जैसे इस पे क्लिक करेंगे इस प्रोफेसर में आपको और भी डिटेल मिल जाएगी Python and course related जैसे what is Python, why Python, where can you use Python जिसमें आप game development, web development, parallel computing, user interfaces और who uses Python Google, Yahoo, NASA, IBM, YouTube और Cinema 4D, software जैसे games में और Crystal Space 3D यह सब भी यूज करते हैं बहुत सारी information है तो अभी हम लोग फिर से उस course पे आते हैं तो दोस्तों इस course में कैसे enroll करना है यहाँ पे एक enroll now का button होगा मैंने all ladies में login कर लिया है simply अपने email ID से login करना है तो चलिए मैं आपको इस course का एक overview देता हूँ login करके go to course पे करेंगे तो आप इस वाले page पे आएंगे यहाँ पे आपको 3 level दिया जाएगा basic level और नीचे है intermediate level और last में है advanced level दोस्तों यहाँ पे आप python basic से start करके बिल्कुल advanced level तक सिख सकते हैं तो मैं आपको एक play करके दिखाता हूँ कैसे यह play होता है तो मैं अगर यहाँ पे saving plots पे click करता हूँ तो यह वाला lecture play होना यह start हो जाएगा यहा पे आपको क्या-क्या इसमें सिखाया गया इस lecture में वह लिखा रहता है यहाँ पे आप direct ask क्वेस्चन कर सकते हैं और नीचे आपको assignment मिलते हैं यहाँ पे आपको हर एक lecture में नीचे assignment मिलते हैं जिन्ने आप complete करके अपनी knowledge को check कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पे आपको certificate में मिलेगा लेकिन उसके लिए आपको 1100 पे करने पड़ेंगे और एक test देना पड़ेगा test की cost है 1100 दोस्तों जैसे आप इस test को pass करोगी तो आपको certificate मिल जाएगा तो कैसे apply करना है इसके लिए आप एक announcement का tab दिया है जैसे आप इसपे click करेंगे तो यह बोला जा रहा है कि यहाँ पे आपको mail करना है और वो आपको time to time update कर देंगे कि कब यहाँ पे आपका exam होगा तो उस तरह आप certificate भी पा सकते हो लेकिन दोस्तो अगर आप बिल्कुल free of cost python का certificate पाना चाहते हो तो उसके लिएक website है वो है allison.com दोस्तो allison.com पे वो course आपको मिल जाएगा diploma in python programming का यह 10 घंडे का course है इसमें आपको free of cost certificate मिलेगा तो जैसे आप यहाँ से हिंदी में सीख जाओगे अच्छे से फिर आपको यह course करना है जो आप 10 घंडे में खतम कर सकते हो सारे इसके वीडियो और text content को तो फिर आप यहाँ से certificate डाउनलोड कर पाओगे तो इस तरह आप कोई भी certificate चाहते हो तो पहले हिंदी में कहीं से भी सीख लो अच्छे से और allison पे आके वो course search करो आपको मिल जाएगा और फिर वो free of cost वहाँ से allison से certified हो जाओ तो यह एक trick है दोस्तो कोई भी course कर लो कहीं से भी और certificate लेलो allison से थर्ड नमबर पे है दोस्तो data science for beginner by gray atom जो लोग data scientist, data analyst, data engineer बनना चाहते हैं उनके लिए एक best course है free of cost है अगर आप एक बार data science सीख गए यह skill आपको कभी बिरुजगार नहीं होने देगी यह skill काफी boom पे है, high demand पे है इसी वज़र से इंडिया में कई institutes ने offline भी सिखाना स्टार्ट कर दिया है बट वो लोग लाखो रुपे चार्ज कर रहे हैं इन courses के लिए आप यहां से पिलकुल free of cost दिख सकते हो with certificate data scientist का काम mainly data को collect करना, merge करना, trend को देखते हुए उन्हें analyze करना और companies को facts and decision देना जिसे company better product and service बना पाए अपने customer के लिए दोस्तो data science for beginner using python, इस course को join करने से पहले आप python सीख लिजिए, मैंने अल्लेडी बता दिया है python कैसे सीखना है, माल लिजिए किसी कारण वस आपको यह swam का course अच्छा ने लग रहा है, तो आप python learn one से भी सीख सकते हैं तो वहाँ पे आपको कई तरह courses मिल जाएंगे, आप जाकर check कर लेना, तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, data science for beginner यह course कैसे मिलेगा, दोस्तो data science for beginner यह course आपको AICTE के website पे मिल जाएगा, तो google में जाके search करिए AICTE और यहाँ पे free courses पे click कर दिजिए, जैसे आप click करेंगे तो आप इस वाले website पे आजाएंगे, यह है दोस्तो All India Council for Technical Education का website, दोस्तो यहाँ पे बहुत सारे courses free कर दिए गए हैं, इस lockdown में, तो बस आपको इंडॉल करना है, और कोई भी course आप सिख सकते हो, जैसे आप देख सकते हो, यहाँ पे grey atom का यह course है, 26 week का data science, यह course नहीं है, मैं आप यहाँ पे बहुत सारे courses हैं, जैसे आप यहाँ पे आप दे सकते हो, JUVI का यह course है, game development using pygame, अगर आपको python आता है, तो आप pygame को यूज करके, ए घंडे का यह course है, यह भी कर सकते हो, तो यह है वो course, great atom के द्वारा data science for beginner, इस course पे क्लिक करना है, तो इसका link description में है, direct क्लिक करक सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है, learn for free during covid shutdown, और इस course को वही लोग कर सकते है, जो math से 10 plus 2 किया है, या तो वो engineering से graduate है, या science से graduate है, तो वो लोग data science को कर सकते है, क्योंकि दोस्तों इसमें math लगती है, तो data science सिखने के लिए आपको math background से होना चाहिए, यह course simple Indian English में है, जो आप आपको आसानी से समझ में आ जाएगी, तो दोस्तों यह तो थे वो 3 courses, जिने आप इस lockdown में सीख कर अपनी skill को improve कर सकते हो, तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो, आसा करता हूँ, इस वीडियो में आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा, मिलते हैं ऐसे ही बहुत जल एक useful informative कियांच, व Крас में जिलता हुई।